तो पांच के फंडे के WINNING SERIES-80 में मिलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following facts with regard to the Iskander M missile of Russia is or are correct? निम्नलिखित कौन से तथ्य जो है Iskander एम मिसाइल के बारे में करेक्ट है? One, NATO codenamed it as S S sibling. इसको एस एस सिबलिंग ये कोड नेम नाटो ने दिया है। दूसरा, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, ये एक आईसीबीएम है। तीसरा, capable to carry both conventional and nuclear warheads, दोनों वॉरहेड से कैरी ऑन कर सकता है। और चौथा है, first time used by Russia in combat in Georgia, Georgia में पहली बार रशिया ने यूज किया था, है ना। Use the correct code, click करो। देखो चॉइस में देखो सिर्फ दो ही है कोई तो भी, one and two, two and three, three and four, one and three. ठीक है, कर लिया सिलेक्ट। चलो मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करो answer. Answer is C, three and four, three and four. It is having a capacity to carry both conventional as well as nuclear warhead. और रशिया ने पहली बार जॉर्जिया का जो कॉम्बैट है वहां पे यूज किया था। फिर नाटो ने ये कोड नेम नहीं दिया है, तो क्या दिया है भाई? तो दे दिया है एस एस ट्वेंटी सिक्स स्टोन। ये जो है ये कोड नेम है। और ये जो है not intercontinental ballistic missile but it is a short range, it is a short range ballistic missile. ये शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है एस आर बी एम, ठीक है। और जॉर्जिया में ये 2008 में यूज किया गया था। चलो न्यूज क्या है देख लेते हैं भाई। न्यूज ऐसा है, Iskander M missile system Russia has promised to arms Belarus with. Iskander M जो है ये term use by Russia to define both transport erector launch system और शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, ये दोनों के लिए Iskander एम यूज किया जाता है, ये terminology. Fire ground launch cruise missile, ये देखो ग्राउंड लॉन्च से हो सकता है, पोस्टर आप देख सकते हो।
ये Iskander एम मिसाइल ये सिर्फ रशियन मिलिट्री यूज करता है। इसका रेंज 500 किलोमीटर और कैपेसिटी 700 किलोग्राम पेलोड कैपेसिटी है, ठीक है। फिर जब ये मिल-, रशियन मिलिट्री यूज करता है तो बेलारूस को कैसा देंगे भाई? तो बेलारूस को कौन सा देने वाला है? इस्कांदर ई एक्सपोर्ट के लिए, इस्कांदर ई। इसका रेंज जो है 280 कम है, 280 किलोमीटर, और पेलोड भी कम है 480 किलोग्राम। अब यहाँ पे कन्वेंशनल वॉरहेड जो है equip with the cluster bomb, cluster bomb भी है, electromagnetic pulse warheads, bunker buster munitions सभी यहाँ पे है, ठीक है। 2006 में बनाया गया और 2008 में जॉर्जिया के इसमें पहली बार यूज किया गया। ये सेकंड अटेम्प्ट था क्योंकि स्कड मिसाइल जो है ये intermediate range nuclear force treaty के तहत जो है विड्रॉल कर दी गई थी, तो इसको रिप्लेस करने के लिए जो है ओका लाया था। अब ओका लाया तो ये भी बैन कर दिया और इसी वजह से फिर इन्होंने इस्कांदर ला लिया। Second question, which organisation publish the report India's booming gig and platform economy? कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने India's booming gig and platform economy ये रिपोर्ट पब्लिश किया? A NITI Aayog, B Industrial Finance Corporation of India IFCI, C Reserve Bank of India RBI और D National Sample Survey Organisation NSSO. कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है भाई? सिंगल लाइन क्वेश्चन है, क्लिक करो हरे आप जल्दी। ओके चलो मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करो answer. Answer is A NITI Aayog. चलो देख लेते क्या न्यूज है दोस्तों। न्यूज ऐसा है कि NITI Aayog pitches for the incentive to draw more women in a gig economy. दोस्तों gig economy ऐसा है कि इसका पोटेंशियल बहुत ज्यादा है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए। ऑब्वियसली यहाँ पे यदि वुमेन्स का पार्टिसिपेशन बढ़ता है तो बहुत ही अच्छी बात है, है ना। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में नीति आयोग ने प्रपोज किया है फिस्कल इंसेंटिव, जैसे टैक्स ब्रेक है, स्टार्टअप ग्रांट है। किसको? ऐसी कंपनी जहाँ पे वन थर्ड वर्कफोर्स जो है एक तो वुमन है या डिसेबल्ड पीपल है। फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन यदि देखा जाए इंडिया में तो काफी कम है। It's oscillating between the 16% to 23%। Reason behind it, structural barriers, हमारा, uh, जो है फैमिली प्रॉब्लम है, एजुकेशनल प्रॉब्लम है, एजुकेशनल एक्सेसिबिलिटी है ना, सोशल, uh, जो है स्टिग्मा या बहुत सारी चीजें यहाँ पे आती है। 2020-21 में 7.5 million workers were engaged in a gig economy. हम देख सकते हैं कितना ज्यादा है। और आने वाले 8 साल में यह 23.5 मिलियन होने वाला टोटल वर्कफोर्स का ये 4.1% होने वाला है। तो ऑब्वियसली ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है जहाँ पे वुमेन्स का पार्टिसिपेशन उनके एम्पावरमेंट के लिए काफी कारगर साबित हो सकता है। लेकिन gig economy के अपने प्रॉब्लम्स है। Gig economy is unstable economy, it's not giving the assured job. अभी रिसेंटली हमने देखा है अर्बन कंपनी के कुछ जो गिग वर्कर्स थे उन्होंने आंदोलन किया, अर्बन कंपनी ने उनको पेमेंट ही नहीं किया। तो ऐसे सिचुएशन में एक तरफ से ये नीति आयोग ने जो बोला ये तो बहुत ही अच्छा है, उसके लिए फिस्कल इंसेंटिव देना चाहिए, बहुत अच्छा है, लेकिन साथ में सोशल सिक्योरिटी भी होनी चाहिए। Third question, consider the following facts with regard to the advanced light helicopter MK3, ALH MK3. One, पहला पावर्ड बाय विकास इंजन। पहला फैक्ट क्या है, तथ्य क्या है? पावर्ड बाय विकास इंजन। दूसरा, ability to switch roles to support the Coast Guard in all strategic activities. सभी स्ट्रेटेजिक एक्टिविटीज में जो है कोस्ट गार्ड को ये स्विच रोल में, मतलब मल्टीपल, मल्टीपल रोल में, आ, हेल्प करेगा। Three, mounted automatic identification system and search and rescue Homer. इस पर एक ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम और सर्च एंड रेस्क्यू होमेर यानी एस ए आर एच जो है ये भी उसके ऊपर लगा दिया गया है। तो which of the above facts is or are correct, कौन से फैक्ट्स करेक्ट है दोस्तों? क्लिक करें। ओके चलो मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करते हैं answer. Answer is D, two and three, two and three only, यानी मल्टीपल रोल में है और एक ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम और एस ए आर एच इसके ऊपर माउंट कर दिया गया है। इसी वजह से इसका जो है कैपेसिटी जो है एकदम से जबरदस्त है। लेकिन विकास इंजन ने, विकास इंजन कहाँ पे है भाई? ये तो रॉकेट में यूज किया गया है, है ना, ध्यान में रखो आप, है ना, रॉकेट में यूज किया गया है सैटेलाइट के लिए, तो विकास इंजन नहीं। फिर इसमें कौन सा है भाई? तो it is having a two Shakti engine. कौन सी इंजन है? शक्ति इंजन, ध्यान में रखो, है ना, शक्ति इंजन है। तो अभी ऐसा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। चलो देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है। Coast Guard Squadron in Porbandar, 20 June 2022, Coast Guard commissioned 835 Squadron CG of the indigenous advanced light helicopter MK3 and Air Conclave in Porbandar. ALH Dhruv जो है, है ना, ये किसने बनाया है? इसका नाम क्या है? ध्रुव। तो ये किसने बनाया है? Built by Hindustan Aeronautical Limited, H A L. H L इन्होंने बनाया for the Coast Guard at four bases. कहाँ पे रहने वाला है? पोरबंदर, भुवनेश्वर, कोची और चेन्नई, ये चार जगह ये रहने वाला है। इसमें से अभी पोरबंदर पर दूसरा जो लॉट है वो दिया गया है। स्टेट ऑफ आर्ट इक्विपमेंट है यहाँ पे, including advanced radar and electro optical sensors, full glass cockpit, high intensity search light, advance communication system, automatic identification system and search and rescue SAR Hummer, ये यहाँ पे है। ठीक है दोस्तों, next question, fourth question, which country recently announced second independence referendum in 2023 after people voted against the independence in 2014 referendum? कौन सी ऐसी कंट्री है, कौन सा देश है जो अभी सेकंड रेफरेंडम करने वाला है स्वतंत्रता के लिए 2023 में, जबकि 2014 में इन्होंने जो रेफरेंडम किया गया था उसमें वोटिंग जो अगेंस्ट द इंडिपेंडेंस हो गई थी। कौन सा ऐसा देश है? A British Virgin Island, B Scotland, C Gibraltar, D French Polynesia. कौन सा है भाई? क्लिक करें। ओके, चलो मैं क्लिक करता हूं, मैच करते हैं answer. Answer is B Scotland. Scotland जो है वो इंग्लैंड से अलग होना चाहता है, है ना? तो वो क्या मान रहा है देख लेते हैं। See, Scotland eyes independence vote in 2023. Scotland government ने 28 जून 2022 को डिक्लेयर कर दिया गया है कि भाई पॉलिटिकल टसल जो है लंदन के साथ यानी यूके के साथ, उसके हिसाब से सेकंड इंडिपेंडेंस रेफरेंडम हम कब करने वाले हैं भाई? 19 अक्टूबर 2023 ये डेट डिक्लेयर कर दी। लेकिन अभी ऐसा है कि to ensure legal clarity government को यूके से ओपिनियन लेना है। अब यूके गवर्नमेंट क्या कहती है कि ऑलरेडी 2014 में रेफरेंडम हो गया और मैटर सेटल हो गया अगेंस्ट द इंडिपेंडेंस, तो अभी फिर से ये धंधा करने की जरूरत नहीं। लेकिन स्टर्जन जो है स्कॉटिश नेशनल पार्टी के स्टर्जन जो है वो क्या कहते हैं कि यूके का जो ब्रेक्सिट हो, ब्रिटेन का एग्जिट ऑफ यूरोपियन यूनियन, यही एक फिलहाल में जो माहौल बना है, क्योंकि पहले स्कॉटलैंड जो था उसकी पब्लिक ब्रेक्सिट के अगेंस्ट में थी, यानी यूरोपियन यूनियन में ब्रिटेन रहे इस सोच में थी। लेकिन ब्रेक्सिट हो गया है, ब्रिटेन बाहर निकल चुका है और बहुत सारे Scottish वोटर्स जो है majority they are opposing this Brexit. तो ऑब्वियसली एसएनपी जो है स्कॉटिश नेशनल पार्टी गवर्नमेंट वो कहती है कि मैक्सिमम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है एडिनबर्ग पार्लियामेंट के, वो तो अभी नाराज है भाई, वो प्रो independence की बातें कर रहे हैं, तो इसलिए रेफरेंडम होना सख्त जरूरी है। Last question, which of the following country is not a member of a new initiative called Partners in the Blue Pacific? है ना, नीचे दिए गए जो देश है उसमें से कौन सा देश ये नया इनिशिएटिव आया है Partners in the Blue Pacific, इसका मेंबर नहीं है? A India, B Japan, C New Zealand, D United Kingdom. कौन नहीं है भाई? क्लिक करूं, वन लाइन क्वेश्चन है। आंसर इज ए, इंडिया नहीं है, जापान, न्यूजीलैंड, यूके, यूएसए ये सब है। चलो देख लेते क्या है न्यूज। भाई न्यूज ऐसी है कि Partners in the Blue Pacific ये टाइटल के तहत एक इनफॉर्मल मैकेनिज्म जो है ये 24 जून 2022 को लॉन्च किया गया है by USA, UK, Australia, Japan and New Zealand. ये देश ने, ये बिल्कुल डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है। एम क्या है? Effective and efficient cooperation with the region small island nations and to boost diplomatic and economic ties. ध्यान में रखो, वर्ड है डिप्लोमेटिक एंड इकोनॉमिक टाइज। अब डिप्लोमेटिक एंड इकोनॉमिक टाइज किस चीज के लिए है, ध्यान में रखो, तो ये है भाई नीचे दिया गया है। China's aggressive push to increase the Pacific sphere of influence, ये मेजर रीजन है। अब इनिशिएटिव मेंबर्स जो है will elevate the Pacific regionalism and forge the stronger ties with the Pacific Island Forum. Pacific Island Forum में कितने मेंबर्स है? तो 18 मेंबर्स हैं, ठीक है। अब चाइना ने मई 2022 में एक common cooperation agreement, the common development vision, है ना, ये 10 पैसिफिक नेशंस के साथ करार कर लिया है। ऑब्वियसली चाइना की एग्रेसिव पॉलिसी जो है पैसिफिक रीजन में, तो उसको कंट्रोल करने के लिए, चेकमेट देने के लिए ये सब किया जा रहा है। अप्रैल में चाइना ने साइन कर दिया था सिक्योरिटी पैक्ट सोलोमन आइलैंड्स के साथ। तो ऑब्वियसली ये जो चल रहा है चाइना का एंट्री और influence in the Pacific region, इसको चेक करने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है। सो दोस्तों, पांच क्वेश्चंस आपने समझ ले लिए। चलो, ऑल द बेस्ट।